Shree Shivay नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज है चंद्र दर्शन का शुभ मुहूर्त, क्योंकि सबसे पहले इसी दिन से जो है महादेव ने अपने मस्तक पर चंद्र देवता को धारण किया था, ऐसा शास्त्रों में विधान है। शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि, साथ ही अगहन माह का गुरुवार का दिन है, जो कि अपने आप में सर्वश्रेष्ठ दिन है। इस दिन किए गए कोई भी सरल से कार्य बहुत सारा सुख संपत्ति, धन संपदा श्री हरि विष्णु महादेव की असीम कृपा प्राप्त करवाने के लिए मानी जाती है। रात्रि तक पांच सरल उपायों में से एक सरल उपाय कर लेंगे तो निश्चित ही विवाह, रोग, कर्ज इत्यादि से मुक्ति होगी और सदा सर्वदा के लिए खुशियों के भंडार भर जाएंगे। कब कैसे करना है ध्यान से सुनिए। आप सभी के घर के आसपास जब चंद्र देवता शाम को दर्शन देना तो गुरुजी कहते हैं एक पात्र में आपका कच्चा दूध ले लेना है और उसमें डाल देना है जल और थोड़ा सा डाल देना है चंदन और साथ के साथ एक दुर्वा। ऐसी मान्यता है, कोई झाइयाँ हैं, शारीरिक विकृति है, रोग हो गया है, चर्म रोग, कोई भी सफ़ेद दाग धब्बे, कोई भी परेशानी हो, उसके लिए यह उपाय किया जा सकता है। आप सभी को चंद्र देवता को अर्घ देना है। अर्घ अर्थात चंद्रमा को यह जल समर्पित करना है। अब आप सभी जल समर्पित करेंगे तो थोड़ा सा मात्रा आप झेल लीजिए, अर्थात जब वह जो है जल आपको प्राप्त हो जाए, जैसे आप चंद्र देवता को अर्घ देंगे किसी छत पर या बालकनी में, तो उस स्थान पर जब आप चंद्र देवता को अर्घ देंगे तो एक कटोरी भी रख लीजिएगा। धार जब गिरेगी तो कटोरी में आ जाएगी, तो उसे आप सभी को उस स्थान पर लगा लेना है जहाँ पर आपकी परेशानी है, कोई भी शारीरिक परेशानी है। यह दूध, चंदन और जो है दुर्वा मिश्रित जल अगर आप लगा लेंगे तो तुरंत ही परेशानी छूट जाएगी। साथ ही चंद्र देवता को प्रणाम करें, ओम चंद्रदेवाय नमो नमः कहे या ओम सोम सोमाय नमो नमः, इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। गोल बाती का दीपक चंद्र देवता को समर्पित करें और प्रयत्न करें आज शाम के समय बिना व्रत, कोई व्रत वगैरह की आवश्यकता नहीं, आज बिना व्रत के भी इस कार्य को किया जा सकता है। देखिए, जिन्होंने अगहन माह का गुरुवार का व्रत कर रखा है वो तो करेंगे ही करेंगे, परंतु आज चंद्र देवता को इस तरह से अर्घ देकर उस दूध मिश्रित जल का सर्वश्रेष्ठ उपाय आप कर लेते हैं तो आपके चर्म रोग कहीं ना कहीं छूटते चले जाएंगे। कर कर देखिएगा, लाभ निश्चित रूप से मिलना ही है। प्रथम उपाय आपको यह करना है। बात हम कर लेते हैं दूसरे उपाय की। आज पांच दीपक प्रयत्न करना है सभी व्यक्तियों को जलाने का। सबसे पहला दीपक तो आपको घर पर ही जो माँ तुलसी विराजमान है ना, वहाँ पर जलाना चाहिए, क्योंकि अगहन माह का गुरुवार तुलसी माँ की पूजा के लिए जाना जाता है और तुलसी माँ श्रीहरि विष्णु और महालक्ष्मी स्वरूप में है और अपने आप में अद्भुत है। आप सभी को गोल या लंबी बाती जैसा भी आप प्रयोग करें आप काम में ले लीजिए और घी का प्रयोग होना चाहिए। पूर्व उत्तर दिशा की ओर मुख कर कर इस दीपक को प्रज्वलित कर लीजिए। प्रथम दीपक आपको यहाँ लगाना है। दूसरा दीपक आप सभी को अपने घर के मुख्य द्वार पर आज आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो अघन माह का विशेष दिन है, आप सभी को प्रयत्न करना है कि घर के मुख्य द्वार पर आज सभी को एक दीपक जरूर से माँ लक्ष्मी मेरे घर पर आएंगी उनकी विशेष तिथि पर और खुशियों के भंडार भर देंगी। ऐसा कहते हुए घर के दरवाजे पर विशेष तौर पर माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए लंबी बाती का दीपक का प्रयोग आपको जरूर से करना है। विशेष शुभ माना जाता है धन संपदा और रोग कर्ज मुक्ति करने के लिए। आप सभी को इस दीपक का मुख अपने घर के अंदर की ओर करना है ताकि माँ लक्ष्मी घर के अंदर की ओर प्रवेश करे। अपने दाहिने हाथ की ओर यह दीपक लगाए, इस बात का ध्यान रखें। संभव हो तो सुबह भी लगाए, शाम को नहीं तो शाम को तो जरूर से आज करना ही है। दो दीपक ये हो गए। बात कर लेते हैं तीसरे दीपक की। तीसरा दीपक आज अन्नपूर्णा माता के नाम का, जो कि माँ पार्वती के स्वरूप में जानी जाती है और रसोई घर में भंडार भरती है धन संपदा के। जो भोजन आप बना रहे हैं वह पूर्ण रूप में शरीर में लगे और स्वास्थ्य में वृद्धि हो, घर में अन्न धन के भंडार भरे। इसके लिए अगहन माह के गुरुवार के दिन जरूर से रसोई घर में जो व्यक्ति करते हैं अगहन माह का गुरुवार व्रत, उन्हें पता है कि इसकी कथा में भी वर्णित है और पूर्ण रूप से शास्त्रों में विधान है इसका। यह उत्तम फलों की प्राप्ति में सहायक माना जाता है। तो आप व्रत नहीं करते, आपके यहाँ चलन नहीं है, तो भी यह प्रयत्न सभी को करना चाहिए। रसोई घर में मटके के पास अगर आज अगहन माह के गुरुवार के दिन दीपक लगाया जाता है तो पितृ देवता भी इससे प्रसन्न होते हैं और खुशियों के भंडार स्वयं होने लग जाते हैं। साथ के साथ यह बात हो गई रस, और साथ ही आप सभी को पता ही है कि आप सभी घर के मंदिर में तो दीपदान करेंगे ही, वह तो प्रत्येक व्यक्ति का धर्म और कर्म है जो प्रत्येक को करना चाहिए। साथ के साथ आप सभी को आज के दिन आवश्यक रूप से पीपल वृक्ष की जड़ में और केले वृक्ष की जड़ में प्रयत्न करना चाहिए दीपक लगाने का। आज आप सभी जो है विशेष तौर पर बेलपत्र और महादेव और श्रीहरि विष्णु के मंदिर में भी दीप लगाते हैं तो असीम कृपा घर परिवार पर प्राप्त होती है। ऐसा न कर पाने की स्थिति में आप कहीं नहीं जा सकते तो घर पर तो कम से कम आप सभी को जो स्थान बताए गए हैं उन स्थानों पर अगर आप दीपक लगा लेते हैं तो अति श्रेष्ठ इसे कहा जाता है। असीम कृपा प्रभु की आपके जीवन में होगी। साथ के साथ आज आप सभी को शाम के समय जब गौ माता या पूरे दिन भर में गौ माता कहीं दिख जाए तो आप सभी को एक चुटकी हल्दी, जैसा कि हल्दी रोगों को काटती है, अगर गौ माता को आप एक चुटकी हल्दी, थोड़ा सा गुड़ और साथ ही आवश्यक रूप से गुड़ के साथ साथ चने, जो कि पीला चना आज के दिन स्वर्ण के समान होता है, गौ माता को आप खिला देते हैं एक रोटी में गुड़, चना और थोड़ा सा एक चुटकी हल्दी डालकर, तो आपके जीवन में निरंतर वृद्धि होती है। ऐसी मान्यता है कि गौ माता को जो व्यक्ति गुरुवार के दिन एक चुटकी गुड़, चना और हल्दी खिला देता है उसके रोग दोष कटकर गुरु ग्रह मजबूत होता है, वैवाहिक अड़चन दूर होती है और पुत्र पौत्र में वृद्धि होती है। कर कर देखिएगा, निश्चित ही भाग्य खुलेगा और दुख दरिद्रता का नाश होगा। गुरुवार का दिन साधारण सरल नहीं है। प्रत्येक सुहागिन और कुंवारी कन्याओं के लिए तो यह विशेष महत्व रखता है। गुरु ग्रह जाना जाता है पति बच्चों द्वारा सुख प्रदत्त करने के लिए। अगर आपके जीवन में भी कहीं ना कहीं पति बच्चे कहना नहीं मानते, सुख सौभाग्य में वृद्धि नहीं है, पुत्र पौत्र की इच्छा है, तो गुरुवार का व्रत एक बार जीवन में शुरू जरूर से करना चाहिए। बहुत सरल इसकी प्रक्रिया होती है। यह बात हो गई सरल उपाय की। आज आप सभी को आवश्यक रूप से एक सर्वश्रेष्ठ उपाय और बताना चाहूँगी जो आप सभी को जरूर से करना है। आप सभी के घर पर शिवलिंग विराजमान है या महादेव के मंदिर में जाकर भी आप सभी कर सकते हैं। महादेव पर रात्रि तक चार पहर में जलाभिषेक होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो जलाभिषेक आप चार पहर शिवलिंग पर कर सकते हैं। आप सभी को एक पात्र में गुड़ डाल देना है, साथ ही गुड़ जो है गुरु ग्रह से संबंध रखता है। अब आप सभी को बृहस्पतेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए थोड़ा सा चने की दाल लेनी है। चने की दाल आप इकतालीस अर्थात फोर्टी वन ले सकते हैं, ग्यारह इक्कीस ले सकते हैं या एक सौ आठ या इक्यावन भी ले सकते हैं। आप सभी को कटोरी में इसे रख लेना है। Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप कर कर गुड़ मिश्रित जल जो है आप सभी को शिवलिंग पर पूर्ण रूप से समर्पित करना है अपनी मनौती कहते हुए। मनौती कहते हुए गुड़ मिश्रित जल शिवलिंग पर समर्पित करें। गोल बाती का घी का दीपक लगाएं। Shree Shivay नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें। साथ के साथ बृहस्पतेश्वर महादेव का भी ध्यान करें। उसके बाद आपने जो चने की दाल ली है ना, एक एक करके अपनी मनौती कहते हुए शिवलिंग पर पूर्ण रूप से आपको समर्पित कर देनी है बृहस्पतेश्वर महादेव का नाम लेकर। ऐसी मान्यता है स्वर्ण के समान जो, जो है चने की दाल जानी जाती है। अगर गुरुवार के दिन वह कोई भी व्यक्ति अपनी मनौती कहकर बृहस्पतेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर समर्पित कर देता है तो बृहस्पतेश्वर महादेव और जो है सभी देवी देवता उस पर असीम कृपा बरसाते हैं और असीम जो है मन की कामना जो भी होती है वह सिद्ध हो जाती है। करके देखिएगा, विशेष लाभ मिलेगा। इससे पहले भी चैनल पर लक्ष्मी दीप के बारे में बताया गया है, वह उपाय भी आप सभी कर सकते हैं। साथ के साथ आप पीले फूलों से महादेव का श्रृंगार करें, पीले रंग के वस्त्र धारण करें, श्री हरि विष्णु को पीले रंग के कपड़े इत्यादि पहनाएं, बहुत शुभ माना जाता है। खूब सुंदर पीले फूलों की माला श्री हरि विष्णु और महादेव को समर्पित करें। निश्चित ही चने की दाल, पीले रंग के कपड़े और जो है गुड़ और सर्दियां चरम सीमा पर है, गर्म कपड़े का दान करें। साथ के साथ आप सभी आवश्यक रूप से अपनी इच्छा सामर्थ्य अनुसार कुछ न कुछ सर्वश्रेष्ठ चीज़ों का दान करें। भाग्य खुलेगा, दुख दरिद्रता का नाश होगा। हर हर महादेव, जय श्री हरि विष्णु।